नमस्कार दोस्तों, वेलकम टूम टू मॉडल प्रैमरी स्कूल राजगड़। दोस्तों, आज आपके साथ एक नए टॉपिक के साथ हैं और वो टॉपिक है दोस्तों, इडियम सेंड फ्रेजेज। यह चार बहुत ही पापुलर और इंपोर्टेंट इडियम सेंड हैं, इडियम सेंड फ्रेज पे, पहला है तू हिट बिलो द बेल्ट, इसका मतलब है दोस्तों, शेइंग संथिंग तो अनदर पर्सन देट इस कंसीडर्ड इनप्रोप्रियेट इंसल्टिंग और तू पर्सनल, किसी को ऐसी बात कहना, जो कि मानवी गरिमा के खिलाफ है और अपमानजनक है, अनुपयुकत है, एन इंसेंस्टिव जोक टो एनिबड़ी इस लाइक ही बिलो द बेल्ट, किसी के साथ अगर आप भद्दा मजाक करते हैं, तो वो ऐसे ही है जैसे आप उसे बेल्ट के नीचे हिट कर रहे हैं, यानि किसी के साथ अमार्यादित जो मजाक ह किसी के साथ जो भद्दा मजाक है, वो एक प्रकार से अमर्यादित है, दूसरे पर आते हैं, टू कास्ट परल्स बिफोर स्वाइन, शूकर के सामने, सूवर के सामने, मोती बिखेरना, offer also something valuable, good, or beautiful to someone who does not understand its value, किसी को ऐसी चीजे देना, ऐसी बेश कीमती चीजे देना, जिसका मूल वो न समझता हो, राम डिसाइड़ नॉट टू बाइ दे मोस्ट एक्सपेंसिव वाइन फॉर दिनर, तिंकिंग देट, वुड बी, कास्टिंग परल्स बिफोर स्वाइन, राम ने रात्र भोज के लिए, महंगी शराब नहीं खरीदा, ये सोच करके, कि ये, आगे चलते हैं दोस्तों, to cry over split milk, to express regret or to repent over something that cannot be changed, ऐसी चीजों पर आसु बहाना, ऐसी चीजों पर प्रलाप करना, जिसको आप फिर बदल नहीं सकते हैं, अजये made a mistake, जये ने एक गलती किया, but there is no point in crying over a split milk, लेकिन कोई बात नहीं है, अजये ने गलती किया, गलती मानो सुभाव का हिस्सा है, मानो है तो गलती करेगा, लेकिन उसमें प्रलाप करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो mistake हो चुकी है, उसमें अब कोई परिवर्तन नहीं हो सकता है, जिस तरीके से फटे ह हुए दूद को उसको मौलिक रूप में नहीं लाया जा सकता, तो उसे accept ही करना होता है, तो आगे चलते हैं दोस्तों, make a mountain out of a molehill, तिल का ताड़ बनाना, over emphasize, magnify, overstate, exaggerate, overreactive, तो आजे don't want to make a mountain out of a molehill, यानि कहने के मतलब है किसी भी छोटी सी छोटी minute event को इतना magnify कर दिया जाए, इतना overstate कर दिया जाए, इतना exaggerate कर दिया जाए, या उसके प्रतिव इतने overreactive हो जाए, उसे को कहते हैं भही, दिल का ताड़ मत बनाईए, थैंक्स फॉर वाचिंग, my dear friends, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो आप इसे comment कर सकते हैं, like कर सकते हैं, और channel को subscribe कर लें, ताकि आपको ऐसे ही educational, interesting videos मिलते रहें, थैंक्स फॉर लेस्निंग और वाचिंग, दिस जैजे दूबे, signing off.